Hello everyone, welcome to Ravi Aditi Classes. Friends, आज की वीडियो का टॉपिक है books and authors 2024। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे 2024 की मोस्ट Important Books के बारे में, जो कि हमारे आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट यूजफुल होंगी। तो सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो आइए फ्रेंड्स, आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन फर्स्ट है हमारा, who is the author of the book titled the law and spirituality reconnecting the bond. देखिए, बुक एंड ऑथर से कैसे क्वेश्चन आपका बन सकता है। फर्स्टली आप लोगों से बुक का नाम देके आप लोगों से सिंपल ऑथर का नाम पूछ सकती हैं। सेकंड, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बन सकता है कि किसी फेमस पर्सनालिटी ने अगर उस बुक को रिलीज़ किया है, लॉन्च किया है, अनवील किया है, तो उनका नाम पूछ सकते हैं। इस तरह से आप लोगों से यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। सो, यहाँ देखिए, बुक का नाम है the law and spirituality reconnecting the bond और इस पुस्तक के लेखक कौन है? ये बुक लिखी है सीमा सिंह एंड रमन मित्तल। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, बी और सी हमारा बिल्कुल सही आंसर है। तो इस बुक के जो ऑथर हैं देखिए, प्रोफेसर रमन मित्तल और डॉक्टर सीमा सिंह है। एक क्वेश्चन और यहाँ से बन सकता है कि इस बुक को रिलीज़ किसने किया है, ये भी याद रखना है। वाइस प्रेसिडेंट जगदीप धनखड़ जो है उन्होंने इस पुस्तक को रिलीज़ किया है। तो ये हमें दो क्वेश्चन जो है यहाँ से याद रखनी है। और बुक एंड ऑथर से आपके exam में देखिए क्वेश्चन डेफिनेटली पूछा जाता है, ये सेक्शन इंपॉर्टेंट है, इसको कवर ज़रूर करें। अगला question, who is the author of the book titled the idea of democracy. So book है का नाम है the idea of democracy और ये बुक किसने लिखी है? तो इसके ऑथर हैं सैम पित्रोदा। सैम पित्रोदा के द्वारा बुक लिखी गई है the idea of democracy. Next question पे आते हैं, who is the author of the book titled you can coach. Book का नाम क्या है फ्रेंड्स? You can coach. और बुक किसने लिखी है? तो इस बुक के ऑथर हैं सिद्धार्थ राजशेखर। याद रखिएगा, you can coach नामक पुस्तक के लेखक हैं Siddharth Rajsekar. Next question, who is the author of the book titled the gems of Indian art. Book का नाम है the gems of Indian art और इस पुस्तक के लेखक कौन है? Right answer is Harish Khullar जो है उन्होंने बुक लिखी है the gems of Indian art. Next है देखिए, who is the author of the book titled the conspiracy to oust me from the presidency. So book का नाम याद रखना है फ्रेंड्स एंड then उसके ऑथर का नाम हमें याद रखना है। तो बुक का नाम है the conspiracy to oust me from the presidency और ये बुक लिखी है गोटाबाया राजपक्षे ने। Next is, who is the author of the book titled from a car shed to the corner room and beyond. So friends, book है हमारी from a car shed to the corner room and beyond और इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये पुस्तक लिखी है एस रमन ने।
Next, Lakshmi Murdeshwar Puri launched her book जिसका टाइटल है swallowing the sun in which city. So एक तो क्वेश्चन यही बन जाएगा कि लक्ष्मी मुर्देश्वर पुरी ने इस पुस्तक को कौन से शहर में देखिए इस पुस्तक को लॉन्च किया है। सो, इन्होंने इसे लॉन्च किया है मुंबई सिटी में। सेकंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये हो सकता है कि जो स्लोइंग द सन बुक है इसकी ऑथर कौन है। सो, ये जो बुक है इसकी ऑथर है लक्ष्मी मुर्देश्वर पुरी। ठीक है फ्रेंड्स, ये दो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट यहाँ से याद रखनी है। ये जो नोवेल है ये इंस्पायर्ड है by her parents and her roots in Maharashtra. So उनके पेरेंट्स इंस्पायर है और महाराष्ट्र के साथ में जो उनके रूट्स देखे जुड़ी हुई है उनसे ये जो है वो नोवेल प्रेरित है। Next question, who has released the book and video on Sagar Parikrama at Rajkot Gujarat? So Rajkot Gujarat में फ्रेंड्स बात करें सागर परिक्रमा जो है इस पर एक बुक और एक वीडियो का विमोचन किसने किया? तो ये किया है परसोत्तम रूपाला ने। सो द डॉक्यूमेंट देखिए will provide an insight into the challenges of coastal fisherman. जो कोस्टल फिशरमैन हैं, तटीय मछुआरे हैं, उनकी जो चुनौतियां हैं, उनका जो कल्चर है देखिए, जो रिलीजियस है, जो उनका हेरिटेज है, ट्रेडिशनल हेरिटेज है, इन सभी के बारे में जानकारी जो है ये जो है डॉक्यूमेंट प्रोवाइड करता है। यानी इस बुक में भी बताया गया है और जो वीडियो रिलीज़ करी है उसमें भी इनके बारे में बताया गया है। नेक्स्ट है famous poet Prabha Varma has been selected for the Saraswati Samman for the year 2023 for his work in Malayalam language for which novel. So देखिए कवि हैं प्रभा वर्मा है देखिए इनका नाम, और इनको देखिए मलयालम भाषा में उनके किस उपन्यास के लिए उनको सरस्वती सम्मान के लिए चुना गया है। सो इनका जो नोवेल था जिसके लिए इनको सरस्वती सम्मान मिला, नोवेल का नाम है रुद्र सात्विकम। नोवेल का नाम स्पेशली याद रखिएगा। और हमें क्या याद रखना है कि 2023 के लिए सरस्वती सम्मान के लिए किसे चुना गया है? प्रभा वर्मा को। क्लियर हो गया फ्रेंड्स। सरस्वती सम्मान की बात करें तो ये एक एनुअल प्राइस है, ये दिया जाता है लास्ट टेन ईयर्स में जो भी आउटस्टैंडिंग लिटरेरी वर्क पब्लिश होता है उन सभी आउटस्टैंडिंग वर्क को जो है ये जो सम्मान है वो दिया जाता है। सो, सबसे पहले सरस्वती सम्मान किसे मिला था, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है। सो 1991 में हरिवंश राय बच्चन सबसे पहले जो है इस सम्मान को प्राप्त करने वाले व्यक्ति हैं, इनका नाम याद रखें। अगला क्वेश्चन देखिए, who translate the first Magahi novel Phool Bahadur into English. पहला माघी उपन्यास है फूल बहादुर और इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किसने किया था? तो इसे इंग्लिश में ट्रांसलेट किया था अभय केनी।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, who is the author of the book titled एक समंदर मेरे अंदर। सो बुक का नाम देखिए क्या है, एक समंदर मेरे अंदर, और इस बुक के ऑथर कौन है? तो ये बुक लिखी है किसने? संजीव जोशी ने। संजीव जोशी ने इसमें एक्सप्लोर किया है डाइवर्स रेंज ऑफ टॉपिक्स, जैसे उनके emotions, experiences, reflections on life. So इन सभी टॉपिक्स के बारे में जो है एक्सप्लोर किया है इस बुक में। अगला क्वेश्चन है, who is the author of the book titled the great flap of 1942, how the Raj panicked over a Japanese non invasion. Book का नाम क्या है friends? The great flap of 1942। और इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये बुक लिखी है मुकुंद पद्मनाभन ने। Next, who is the author of the book titled artificial intelligence and national security. Artificial intelligence and national security नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये बुक लिखी है अनिल चौहान ने। अनिल चौहान करंट में जो है भारत के सीडीएस हैं और ये भारत के दूसरे नंबर के सीडीएस यानी चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हैं। Next question, who has released a book titled nine incredible years of Haryana government, emergence of a new and vibrant Haryana in Surajkund, Faridabad. So देखिए बुक का नाम हमें याद रखना है nine incredible years of Haryana government. Question में पूछा है कि इस बुक को किसने रिलीज़ किया है, तो ये बुक रिलीज़ करी है वाइस प्रेसिडेंट जगदीप धनखड़ ने, और इस पुस्तक को रिलीज़ कहाँ किया है? सूरजकुंड, फरीदाबाद में। Next question, a book titled conversation with Aurangzeb has been authored by. Conversation with Aurangzeb नामक पुस्तक जो है किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये बुक किसने लिखी है? चारू निवेदिता ने। The book reimagines the story of the most controversial Mughal emperor. So जो सबसे ज़्यादा विवादास्पद मुगल सम्राट रहे हैं उनकी, अ, एक तरीके से स्टोरी जो है उसकी पुनर्कल्पना करती है ये book. Next, who is the author of the book titled Assam brave heart Lachit Barphukan. So Assam के ब्रेव हार्ट लाचित बरफुकन पुस्तक के लेखक कौन है? Right answer is Arup Kumar Dutt ने जो है फ्रेंड्स ये बुक लिखी है। और एक और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा कि इस पुस्तक को लॉन्च किसने किया है? अमित शाह। अमित शाह होम मिनिस्टर हैं, देखिए गृह मंत्री हैं, और इन्होंने इस पुस्तक को लॉन्च किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, an uncommon love the early life of Sudha and Narayan Murthy book was authored by.
बुक का नाम याद रखेंगे एन, एन अनकॉमन लव। और ये बुक जो है ये किसके द्वारा लिखी गई, तो इसकी ऑथर हैं चित्रा बनर्जी दिवाकरुणी। और यहाँ पे इस बुक के बारे में बात करें सो इस बुक में देखिए, अ, बताया गया है about the sacrifices they made to forge a powerful and lasting marriage. So एक पावरफुल और एक स्थायी विवाह बनाने के लिए जो उन्होंने देखिए सेक्रीफाइसेस करे हैं उसके बारे में इस पुस्तक में बताया है। नारायण मूर्ति जी की बात करें तो उन्होंने इन्फोसिस की स्थापना करी थी 1981 में। इनको father of the Indian IT sector के नाम से इनको जाना जाता है, वेरी इंपॉर्टेंट। और सुधा मूर्ति जी ऑथर हैं, फेमस ऑथर हैं और अभी इनको देखिए राज्यसभा के मेंबर के लिए भी नॉमिनेट किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, vice president Jagdeep Dhankhar has released the book. Book का नाम है fertilising the future, Bharat march towards fertiliser self sufficiency. So ये बुक जो है देखिए इसको रिलीज़ किया है वाइस प्रेसिडेंट जगदीप धनखड़ ने। क्वेश्चन ने पूछा है who is the author of this book, किसने लिखी है, तो ये बुक लिखी है डॉक्टर मनसुख मांडविया। डॉक्टर मनसुख मांडविया जो है इनके पास में first of all health ministry है और इनके पास में केमिकल और फर्टिलाइज़र मिनिस्ट्री भी है। Hindi version of this book, जिस बुक का जो हिंदी वर्जन है उसका नाम है उर्वरक आत्मनिर्भरता की राह। नेक्स्ट देखिए, who has unveiled his autobiography four stars of destiny. Four star of destiny देखिए ये ऑटोबायोग्राफी है और इसका अनावरण किसने किया है, तो ये ऑटोबायोग्राफी है जनरल एम एम नरवणे जी की और इन्होंने जो है इसको, अ, अनवील किया है। The book reveals an important moment during the Ladakh stand off in 2020। और अगर हम एम एम नरवणे जी की बात करें तो ये आर्मी के चीफ रहे थे 2019 से लेके 2022 तक। Next question, who is the author of the novel जिसका टाइटल है Zeba an accidental super hero. Zeba जो बुक है ये लिखी है एक्ट्रेस हुमा कुरैशी ने। फ्रेंड्स यहाँ पे हम आपको एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ देना चाहेंगे। फ्रेंड्स अगर आप किसी भी एग्ज़ाम के देखिए प्रिपरेशन कर रही हैं सो ये eBooks आपके लिए बहुत हेल्पफुल होंगी। इन eBooks में सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में दिया गया है। सो अगर आप eBooks को बाय करना चाहते हैं तो इसके लिए आप हमारी वेबसाइट पे जाएं। वेबसाइट का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who has launched the book नए भारत का सामवेद इन न्यू दिल्ली। नई दिल्ली में देखिए नए भारत का सामवेद जो पुस्तक है इसका विमोचन किसने किया, तो इस पुस्तक का विमोचन किया है रामनाथ कोविंद जी ने। The book is a compilation of speeches of prime minister Narendra Modi ji on the Indian constitution. So Modi ji के देखिए भारतीय संविधान पर जो मोदी जी की स्पीचेस रही, जो भाषण रहे हैं, उन्हीं स्पीचेस का ये कंपाइलेशन, एक संकलन है ये बुक।
नेक्स्ट है Welcome to Paradise book is written by which personality? Welcome to Paradise पुस्तक किसने लिखी है? तो इसकी ऑथर है ट्विंकल खन्ना। नेक्स्ट है कि whose autobiography is the book titled Nilavu Kudicha Simhangal? तो ये जो बुक है देखिए निलावु कुदिचा सिम्भांगल, ये किसकी आत्मकथा है? तो ये है आत्मकथा किसकी? एस सोमनाथ की। एस सोमनाथ जी कौन हैं? तो करंट में इसरो के चीफ हैं और उनकी ऑटोबायोग्राफी है ये। So the autobiography is written in Malayalam language. तो इसका नाम भी थोड़ा सा आपको अजीब सा लग रहा है क्योंकि ये मलयालम लैंग्वेज में है। सो सिंपल याद रखेंगे किसकी ऑटोबायोग्राफी है, एस सोमनाथ जी की। Next, who is the author of the book? Book का नाम है nation calling. Nation calling book किसने लिखी है? ऑथर है इसकी Sonal Goyal. Next question, who is the author of the book titled Why Bharat Matters? Book का नाम है वाई भारत मैटर्स और फ्रेंड्स ये बुक लिखी है एस जयशंकर। एस जयशंकर देखिए फ्रेंड्स हमारी इंडिया के फॉरेन अफेयर मिनिस्टर हैं और इनके द्वारा जो है फ्रेंड्स ये बुक लिखी गई है। The book depicts the major achievement of India in 2023। इस पुस्तक में देखिए भारत ने जो 2023 में प्रमुख उपलब्धियां जो हैं भारत ने हासिल करी हैं उसी के बारे में इस बुक में दर्शाया गया है। नेक्स्ट है who is the author of the book titled Breaking the Mould? Breaking the Mould जो बुक है इसके लेखक कौन है? तो ये बुक लिखी है रघुराम राजन ने। Next question, who has written the book titled Smoke and Ashes, a writer's journey through opium's hidden histories? So Smoke and Ashes की बात करें तो ये बुक किसने लिखी है? इसके ऑथर हैं अमिताभ घोष। अमिताभ घोष काफ़ी फेमस ऑथर हैं। देखिए उनकी कुछ और भी इंपॉर्टेंट बुक्स हैं जो कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है एग्जाम के लिए, तो एक बार देख लेते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए सी ऑफ पॉपीज़, नेक्स्ट देखिए है Jungle Name, River of Smoke, the Calcutta Chromosome, the Shadow Lines, the Circle of Reasons, the Living Mountain. ये सभी इंपॉर्टेंट बुक किसकी हैं? अमिताभ घोष की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, By whom has a book titled A Democracy in Retreat, Revisiting the Ends of Power been written? So देखिए बुक का नाम क्या है? अ डेमोक्रेसी इन रिट्रीट। और ये जो पुस्तक है किसके द्वारा लिखी गई है? तो इसके ऑथर है अश्विनी कुमार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who has written the book named Pranav my father a daughter remembers? Answer is Sharmishtha Mukherjee. So friends book है देखिए हमारी Pranab my father a daughter remembers और इसकी ऑथर का नाम याद रखेंगे शर्मिष्ठा मुखर्जी।
Next question, by whom has the book titled India's Movement Changing Power Equations Around the World been written? So India's Movement book जो है इसके ऑथर कौन है? तो ये बुक किसने लिखी है? मोहन कुमार ने। Next question, by whom has the book titled India's Finance Minister from Independence to Emergency been written? India's Finance Ministers, और ये बुक किसने लिखी है? इसके ऑथर हैं ए के भट्टाचार्य के द्वारा जो है फ्रेंड्स ये बुक लिखी गई है। बुक का नाम भी इम्पॉर्टेंट है, इंडियाज़ फाइनेंस मिनिस्टर्स। और करंट में अगर बात करें फाइनेंस मिनिस्टर कौन है, सो फ्रेंड्स करंट में निर्मला सीतारमण जो है हमारी फाइनेंस मिनिस्टर हैं। नेक्स्ट है, by whom has the book titled Vajpayee the Ascent of Hindu Right 1924 to 1977 been written? Vajpayee ji के ऊपर ही देखिए ये बुक लिखी गई है और ये बुक किसने लिखी है? तो इसके ऑथर हैं अभिषेक चौधरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, by whom has the book named Twelfth Fail been written? Twelfth Fail, इसके ऊपर आपने एक मूवी भी देखी ज़रूर होगी और इसी पुस्तक के ऊपर ये मूवी बनी थी ट्वेल्थ फेल, और ये किसने लिखी है? तो इसके ऑथर कौन है? अनु-, अनुराग पाठक जो हैं इसके ऑथर हैं। ये जो बुक है ना ये बेस्ड है आईपीएस मनोज शर्मा की लाइफ पे। सो उनकी लाइफ में देखिए कैसे बहुत ज़्यादा स्ट्रगल रहा था, देन वो आईपीएस कैसी बनी, पूरी उनके लाइफ की जर्नी इस बुक में देखिए बताई गई है। और ये जो फिल्म भी इस पे बनी थी, इस फिल्म को सिक्सटी नाइन्थ फिल्म फेयर अवार्ड्स 2024 में बेस्ट फिल्म का भी अवार्ड मिला था, तो ये भी इम्पॉर्टेंट है। और इस फिल्म को प्रोड्यूस किसने किया था? विधु विनोद चोपड़ा ने। Next, who has written the book titled Do Different, The Untold Dhoni, based on the biography of former Indian captain Mahendra Singh Dhoni? So Mahendra Singh Dhoni ji के ऊपर ही देखिए बुक लिखी गई है do different the untold Dhoni. और ये पुस्तक किसने लिखी है? तो इस पुस्तक की ऑथर हैं जॉय भट्टाचार्य एंड अमित सिन्हा। तो राइट आंसर होगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए कुछ फेमस प्लेयर्स की बायोग्राफी के बारे में भी बात करते हैं। सो इंपॉर्टेंट है सभी बायोग्राफी। सो सबसे पहला देखिए Billy what life and cricket taught me, ये किसकी बायोग्राफी है? सुरेश रैना की। प्लेइंग इट माई वे, ये सचिन तेंदुलकर की है। The test of my life, ये बायोग्राफी है युवराज सिंह की। A century is not enough, Sourav Ganguly. No spin, Shane Warne. Six machine, I don't like cricket I love it, ये बायोग्राफी है क्रिस गेल की। एंड 21 एंड बियॉन्ड, ये किसकी है? वी बी एस लक्ष्मण। सो इस तरह से एग्जाम में भी क्वेश्चन बन जाते हैं बायोग्राफी के बारे में कि किसकी बायोग्राफी है, इसके बारे में ऐसे याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who has released the book titled Ram Mandir Rashtra Mandir एक साझी विरासत। सो बुक का नाम है राम मंदिर राष्ट्र मंदिर एक साझी विरासत। इस पुस्तक का विमोचन किसने किया है? तो इस पुस्तक का विमोचन किया है आरिफ मोहम्मद खान ने। The book has been jointly written by Geeta Singh and Arif Khan Bharti. So ये भी याद रखेंगे जॉइंटली किस किस ने बुक लिखी है, गीता सिंह और आरिफ खान भारती ने। Next, who are the authors of upcoming book. ये बुक का नाम देखिए है Idols unearthing the power of Murti Puja. Idols जो बुक है इसके ऑथर हैं Amish Tripathi and Bhavna Roy. So friends, Amish Tripathi and Bhavna Roy ने बुक लिखी है आइडल्स। अगला क्वेश्चन है fire on the Ganges book is authored by. Fire on the Ganges जो पुस्तक है किसके द्वारा लिखी गई है? तो इसकी ऑथर कौन है? राधिका अयंगर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who has released books based on speeches of prime minister Narendra Modi ji. Title है सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास। सो ये जो बुक है नरेंद्र मोदी जी के जो स्पीचेस रहे, जो भाषण हैं, उन्हीं के ऊपर बेस्ड है। और इस पुस्तक को देखिए रिलीज़ किसने किया है? तो ये रिलीज़ करी है अनुराग ठाकुर ने। Next question, who is the author of the book titled Drunk on Love the life vision and songs of Kabir. Author है इसके विपुल रिखी। विपुल रिखी ऑथर है किस बुक के? Drunk on love. अगला क्वेश्चन है who is the author of the book titled Monsoon. Monsoon जो बुक है किसने लिखी है? तो मॉनसून बुक के ऑथर है अभय के। अगला क्वेश्चन है who has unveiled the book titled artificial intelligence and national security. So ये जो बुक है देखिए artificial intelligence and national security, इस पुस्तक का देखिए अनावरण किसने किया है? सीडीएस अनिल चौहान ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए who is the author of the book जिसका नाम है inspiration for graphic design from India. Author का नाम है जया जेटली। जया जेटली जो है इन्होंने बुक लिखी है inspiration for graphic design from India. Next question देखिए who has received Vyas Samman for 2023 for the memoir Yaadein Yaadein Aur Yaadein. Who is the author of this book? So देखिए ये जो बुक है जिसका नाम है, ये मेमोयर एक तरीके से संस्मरण है यादें यादें और यादें। इसी संस्मरण के लिए 2023 का व्यास सम्मान ये किसे मिला? पुष्पा भारती जी को। पुष्पा भारती जी जो है इसकी ऑथर हैं और इनको मिला व्यास सम्मान 2023।
Next, which author has won the sixth Rabindranath Tagore literary award for the book Salt and Pepper? छठा देखिए रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार किसने जीता? तो ये अवार्ड जीता है सुकृता पॉल कुमार ने। अब यहाँ पे आप लोगों से बुक का नाम भी पूछ सकते हैं कि ये जो अवार्ड उन्होंने जीता है किस बुक के लिए जीता है? सॉल्ट एंड पेपर के लिए। Next, who is the author of the book titled twenty years of G twenty? तो twenty years of G twenty book किसने लिखी है? रजत कठोरिया एंड प्रतीक कुकरेजा। तो right answer is option number C. Next question देखिए, who is the author of the book titled G twenty at the rate twenty twenty three the road map to India presidency? Book का नाम याद रखेंगे friend, G twenty at the rate two thousand twenty three. और ये जो बुक है किसने लिखी है? तो इसके ऑथर हैं वी श्रीनिवास। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन की, who has written the book titled how prime ministers decide? So how prime minister decide जो पुस्तक है किसने लिखी है? और ये पुस्तक लिखी है नीरजा चौधरी ने। इंपॉर्टेंट बुक है फ्रेंड्स, याद रखेंगे। How prime minister decide book की ऑथर है नीरजा चौधरी। अगला क्वेश्चन है, who has written the book letters to self? Letters to self book किसने लिखी है? वेरी इंपॉर्टेंट बुक, और ये लिखी है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने। कुछ और इंपॉर्टेंट बुक्स की बात करेंगे जो प्राइम मिनिस्टर्स के द्वारा लिखी गई है, जैसे कि exam warriors and social harmony, ये दोनों बुक किसने लिखी है? मोदी जी ने। नेक्स्ट चेंजिंग इंडिया, इसके ऑथर है मनमोहन सिंह। तो ये इंपॉर्टेंट बुक्स हैं तीनों ही काफ़ी ज़्यादा, इन तीनों को याद रखें, एग्जाम में पूछ सकती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, who has written the book named madam commissioner? So madam commissioner पुस्तक किसने लिखी है और इसके ऑथर है मीरन चढ़ा बोरांकर जो है इसकी ऑथर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, pitch side my life in Indian cricket is the autobiography of which player? Pitch side जो है फ्रेंड्स ये किस प्लेयर की ऑटोबायोग्राफी है? तो ये अमृत माथुर जो है उनकी ऑटोबायोग्राफी है, तो इसका नाम भी याद रखना है, pitch side my life in Indian cricket. So यहाँ फ्रेंड्स हमारे जो भी 2024 की मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक्स यहाँ हैं उन सभी के क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं। बात करते हैं टेस्ट क्वेश्चंस की। सो फ्रेंड्स दो क्वेश्चन पूछेंगे हम आप लोगों से, आप उनके आंसर कमेंट करके बताएं। सो फ्रेंड्स आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, बुक का टाइटल है कन्वर्सेशन विद औरंगजेब और ये बुक किसने लिखी है? सेकंड क्वेश्चन की बात करें, सेकंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, who is the author of the book titled the idea of democracy?
द आइडिया ऑफ डेमोक्रेसी नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इन दोनों क्वेश्चन के आंसर जल्दी से आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और फ्रेंड्स, यहाँ हमारा books एंड ऑथर का इंपॉर्टेंट सेशन कंप्लीट होता है। फ्रेंड्स, जितने हमने क्वेश्चंस कवर करे हैं वो आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट एंड मोस्ट यूज़फुल हैं और डेफिनेटली आपको यहाँ से क्वेश्चन देखने को ज़रूर मिलेगा। अगर आपको आज की क्लास हमारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को फ्रेंड्स लाइक और शेयर ज़रूर करना। Thank you so much for watching this video.